अटमों सिने के मतरों जितने गालीयां मुझे को देनी है अपने भाशन में दे लीजेगा ख़ूब दीजे गाली आधी हो गए हम गाली सुनने के आतम मुख्धता की सीमा होती है व्यत्ति केंद्रित विमर्ष की सीमा होती है बीते एक महिना में इतनी बार NDA, NDA सुना, दिल को बहुत सुकुन हुआ, यकिन मानिये, इपक्ष में है, शत्रू नहीं है, लेकिन व्यक्ति केंद्रित विमर्ज से ये मेंडेक आपको भी बाहर ले आए, कोई ब्लूपरिंट है, कि आय की जो आसमानता है, इस देश को लील आपको पुण्जी पती तरक्के कर रहे हैं, उसको देश की तरक्ति मान रहे हैं, नेक्ट मेंबर तू स्पीक, इस्री मनोज कुमार जहा, पंदा मिनिट, जी, शुक्रिया, शुक्रिया, वाइस चेहरमें साभ, शुक्रिया, तमाम सदस्यों का जो नाय चुनके आये हैं, श इसने दोनों पक्षों को एक संदेश दिया है, सबका शुक्रिया अदा करते हुए, मैं सबसे पहली चीज कहूंगा, कि महमहिम के अड्रेस को, अंग्रेजी में कहते हैं अभी भाशन, मैंने बीते वीकेंड पर काफी सर्च किया, कि अभी उपसर्ग लगाने के पीछे मनश क्या होगी, तो जितने मुझे तत्व मिले, उससे ये लगा कि कोई बहुत बड़ी चीज होती है, मुझे समरन हुआ, लोकसभा में प्रफसर हिरेन मुखर जी थे, वो कहा करते थे, कि अभी भाशन, यानि प्रेसेडेंशियल एड्रेस, पक्ष और विपक्ष को मिलके लिख ना चाहिए, पक्ष सिर्फ अगर लिखता है, या उस वक्त कह रहे थे, हिरेन मुखर जी, तो कोशिस ये होती है, कि दिस्टी हुनों को चश्मा पकड़ा दिया जाए, हमारी कोशिस वो नहीं होनी चाहिए, मैंने पिछली दफ़ा भी कहा था, अब कब ये बदलाओ होगा, मैं नहीं जानता, लेकिन इस मेंडेट को मैं सबसे पहले बोलूँगा, उसके बाद बिंदुवार कुछ चीजों पर पैरा दर पैरा, जो अभी भाशन के संदर्ब थे, शुक्रिया बहुत बहुत, तो वाइस चेर्में साहब, मैं उन बातों का बहुत जिक्र नहीं करूँ उधर मैंडेट कहता है, कि मैं मेरा मुझको की सीमा होती है, आतम मुग्दता की सीमा होती है, विक्ति केंदृत विमर्श की सीमा होती है, लोग तंतर में सामुहिकता बहाल होनी चाहिए, और हमारे लिए संदेश है, कि आपने जो कुछ किया, शायद इनफ नहीं था, अगर हम किताब संभीधान की हाथ में ले रहे हैं तो इसके पन्ना दर पन्ना सफा दर सफा हरफ दर हरफ हमको जीना पड़ेगा लोगों को भरोसा देना पड़ेगा लेकिन हाँ इस मेंडेट की कुछ खुबसूरा चीजे बता रहा हूँ लोगतंत्र में सामोहिक्ता बहा लुगी मैंने बीते दस वरस से कान तरस गए थे एंडिये सुनने को बीते एक महिना में इतनी बार एंडिये एंडिये सुना दिल को बहुत सुकुन हुआ यकिन मानिये बिपक्ष में शत्रू नहीं है लेकिन व्यक्ति केंद्रित विमर्ज से ये मेंडेट आपको भी बाहर ले आया वो बहुत आवश्यक्त दूसरी चीज़ कहूंगा हलके लाइटर टोन में अचानक मुझे लग रहा है कि हमारे प्रिये रक्षा मंत्री जी की जबरदस्त वापसी हुई है हर मोर्चे पे वो हैं इससे बात करनी है तो रक्षा मंत्री जी ये सुख़द संकेत है ये सुख़द संकेत है इस लोग कंत्र के लिए अब अब मालनिय वाइस चेर्मेंट साहब मेरा ये कहना है कि निट को लेकर के बहुत बात भी नहीं बोलूँगा मैं अलहदा आदमी था जब NTA बन रहा था उसमें वेंकईया नाइडू जी थे वहाँ मैंने जीरो आवर में तीन बार कहा कि इस देश को इस तरह की विवस्था परिशान करेगी ये बीमारी नहीं पालनी चाहिए वन नेशन वन फलाना वन नेशन वन टेपकाना वन नेशन वन चीलाना कहे को भी या कहीं ऐसी इस्तिति नहीं हो जाए कि वन नेशन वन ठेकेदार वन नेशन वन कॉंट्राक्टर पुरी तरह हुआ नहीं है संजय भाई होने की संभावना है अब अभी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लोग कहते हैं कि राजनी तो मत करो इस पर मैं पूछना चाहूँ कि लोगों की पीड़ा, परेशानी 25 तीसला की वाओ कि सपने तहसनास हो जाएं आप विपक्स से क्या उमीद करते हैं आपकी औरकेस्ट्रा में शामिल होके कहें साहब तेरे सुबह की जाए साहब तेरे शाम की जाए ना विपक्स को अपना काम करने दीजे अगर आपने इमानदारी से NTA का मुल्यांकन किया होता आपने क्लीन चिट पहले दिन ना दी होती हर बड़ी में आज ये नतीजे ना होती एक वर्धा विश्विद्याले है मैं आपके माध्यम से कहूँ हमारे माननिय हेल्थ मिनिस्टर और लीडर अग्ड़ अग्ड़ है या सर वर्धा इन्वस्टी में बहुत बड़ा फ़र्जी वारा चल रहा है जाज करवाईएगा आप पावर्फुल लोग हैं हमारे पास पावर नहीं है हम आपसे आग्रा कर सकते हैं यह आग्रा कर रहा हूं महत्मा गांधी के नाम पर वो विश्विद्याले हो रहा था और गांधी जी के लिए जो चीज त्याजिती वो सारी चीजें उस विश्विद्याले में हो रही है परसोंटिस में क्या हुआ यह सब चीजें हमें चिंता देनी चाहिए अरे आज आप सत्ता में है कल को हम सत्ता में होंगे लेकिन अगर देश के सरोकार ही रुगना वस्था में चले जाएंगे बीमार पढ़ जाएंगे तो फिर क्या बार फिर कौन सी राजनी फिर कौन सी समाज नहीं थी युवाओं की रोजगार पर मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता बहुत लोग बोले हैं बिहार से आ रहा हूं सर पूरे चुनाओ बिहार में था बिहार में हमें भले सीच कमाई हो लेकिन बिहार के युवा से किसी भी जाती कहो पुछी नौकरी नौकरी मतलब के जस्वी हमने मैयार बदला वहां वहां चिंतन बदल दी घारा बदल दी अब आपकी मर्जी है कुछ भी कहिया आप लोग तो जाज़ भी है इन्वेस्टिकेटिव एजनसी है मैं हाथ जोड़के विंती करता हूँ जितनी जितनी गालियां मुझको देनी है अपने भाशन में दे लीजिएगा खुब दीजे गाली आदी हो गए हम गाली सुनने के फिर सुन लेगे आपसे गाली लेकिन कुछ बातें रखने दीजिए सा सा एन आ यो एस डी लेडी का मसला है आप ही ने बनाया आप ही ने उसको डी लेजिटिमाईज कर दिया भटक रहे हैं हजारों बच्चे सिक्षा प्रे रखका वही हाल है तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देश में बहुत बुरा हुआ चुनाओ के दौर में भैंस मंगल सूतर मुझरा टोटी तोर ले जाएगा बिजली काट देगा सर परिशान हुए हम लोग मैं चुनाओ देख रहा था मैं चुनाओ देख रहा था बैक रूम से कंप्लेंड कर रहा था एलेक्शन कमिशन को जिसको दाद दी गई है अभी बाशन में सर कंप्लेंड फस्ट फेज में किया परसों मेल आता है परसों जैई फो येस्टडे अपना नाम पता एसेंबली नंबर मुबाइल नंबर भेजिए अब किस बात का भाईया अब किस बात का ये बिवस्थाएं है एलेक्शन कमिशन की क्रेडिबिलिटी पे एक सर्वे हुआ अठाइस परसेंट लोगों का सिर्फ भरोसा है इस से ज़्यादा भरोसा तो पंचाएट वेब सिरीज में फूले रहा के ग्राम परधान का है लोगों को ये सोचना चाहिए मैं सर्थ मैथमेटिकल लेंथ अब टेनियर के आधार पर नहरू बनाने की कोशिश हो रही है सर्थ मैथमेटिकल लेंथ अब टेनियर से नहरू नहीं बनता नहरू बनता है जो गरम हवा को पी सके दूसरे के जखम को देख करके उस पर मलहम लगाए जखम कुरेदे नहीं जखम पे नमक न चुरिके वो होता है नहरू तो सिर्फ मैथमेटिकल लेंथ से अब सर आपको एक छोटी चीज़ बताओ जातिगत जनगन्ना की मांग की थी हमारे जदियू के साथी लोग भी थे अभी हैं मंतरी जी पनाम हमारे जदियू के साथी लोग भी थे नितिश जी तेजसुई जी ने मिलकर सर्वेक्छन कर आया मैडम मैडम, कोट में आया कोट में कौन खड़े हुए यहाँ नाम लू सॉलिसिटर जनरल ने रोकने की कोशिश की किसके इशारे पे हो रहा है एक तरफ आप कहते हैं वंचितों का कोई नुकसान नहीं होने देंगे और दूसरी तरफ आप इस प्रकार की कोशिशें करते हैं आज बिहार की सबसे बड़ी मांग है कि सर्वेक्षन के बाद जो आरेक्षन का आधार बढ़ाया गया उसको नौमी अनुसूची में डालिए अभी पटना उचन्याले का एक निरने आया हम इंतजार करते रहे हैं सरकार से भी हर के सरकार से कि वो चैलेंज करें इसको नहीं तो रास्ट्वे जनता दल पिटिशन लेके जाएगा सुप्रीम कोट सर आप आप बोल दीजेगा अभी तक गई नहीं है मुझे भी जानकारी है सर बहुत फॉलो करता हूँ बहुत फॉलो करता हूँ सर अभी महमहिम ने मिजॉरिटी की बात की मैं उस पर सुरू में बोल चुका हूँ लेजिस्लेटिव मिजॉरिटी को हमेशा मॉरल मिजॉरिटी के साप एक्ष रखना होगा मॉरल मिजॉरिटी के साप एक्ष अगर आप moral majority से नहीं चलाते हैं तो legislative majority जिस दिन cycle पे तीर सवार हुआ न यह उड़ जाएगा cycle चुनाव चीन है TDP का और तीर हमारे रमनाथ भाई का जन्ता दलि उनाइटेड का anyway, so भाजपा का, देखे, कभी-कभी mandate कितना खुबसूरत काम करता है हम बचपने से BJP को मैं follow कर रहा हूँ सारी parties को करता हूँ, BJP को भी कर रहा हूँ BJP का संकल पत्र हुआ करता था इस बार वो हो गया था मोदी जी की guarantee इस democratization का जो mandate है इससे आपको बहुत बड़ा फाइदा है व्यक्ति के समक्ष कोई भी दल समर्पित ना हो जाए ये मैं समझता हूँ लबधी आप लोगों की भी है जी RJD guarantee नहीं लिखती है रेक्ती की मैं मैं protect me I need your protection मैं chairperson मैं chairperson I have I have I have 15 minutes Would you care to sit down sir आप जरा बीच में बत मुलिए ये तरीका नहीं है Sir, leader of the house ऐसे चलेगा आप बीच में मत मुलिए मैं कभी किसी को टोका टोकी नहीं करता हूँ सच चुबने लगता है Sir, fifth मैं मैं fifth पैरा fifth पैरा दिखाना चाहता हूँ President के address का fifth पैरा इसमें कहते है growth story अच्छा लगता है सुनके What kind of growth? कैसी प्रगति, कैसा विकास? Joblessness Hopelessness Facelessness और आप चाहते हैं कि उस economic prosperity की पक्ष में हम ताली बजाएं So, ma'am, मेरी ये किताब Constitution संभ़ता सबसे पहले मैंने ही दिखाना शुरू किया था निर्मला जी नहीं है हमारी finance minister हर budget के बाद मैं article 39 पढ़ता था concentration of wealth कोई blueprint है कि आय की जो आसमानता है इस देश को लील रही है ताली बजा रहे हैं पांच क्रोनी पुंजी पती तरक्की कर रहे हैं उसको देश की तरक्की मान रहे हैं कभी उस युवा से पूछिए वो देश की तरक्की को कैसे देख रहा है ऐसा जबाब देगा कि मुश्किल परेगा हैंडल करना मैम परसोला में बाबा साहब को selectively court किया गया ये selective court बड़ा परेशानी का चीज है कि आप किसी को semi-colon के बाद court कर दें उसके पहले की बाद छोड़ दें ये इसको हम लोग की भाशा में academics में कहते हैं almost akin to pleasurism वो किया गया अब प्रधानमंत्री जी ने चुनाओ के वक्त कहा कि एक ही जाती है वो है गरीबी सुनने में शायराना लगता है खुबसूरत लगता है फिल्मी लगता है लेकिन ऐसा क्यों है कि जातीकत हिरार्की में नीचे जाते हैं तो गरीबी बर्ती है उपर जाते हैं तो गरीबी घर्ती जाती है अब मैं समझता हूँ कि ये NFS non-found suitable non-found suitable ये चिंता का विशह है सबको अभी अनुप्रिया पठेल जी को चिठी लिखनी पड़ी है मैं बताओं ये एक मानसिक रोग है जो non-found suitable करता है विशह विशह विद्यालियों में इस मानसिक रोग से डील नहीं किया न तो हमारी कच्छनी और करनी में मीलों का फासला होगा कहागे अब पहले की कुछ सरकार unstable थी लेकिन अगर आप pro people legislation का legislation करें तो सबसे ज़्यादा खुबसूरत च्छन so called coalition government में आई है और मुझे उमीद है कि आपकी इस coalition government को भी उस pressure को समझते हुए pro people legislation पे काम करना पड़ेगा to begin with अगनीवीर को सेना में भरती को पुरानी तरीके पलाईए ताकि हुआओं के साथ नियाए हो पाए so मैम वो मैं बोल चुका हूँ भरतीय नियाए सहीता कल से आज से लागू हो गई आज से लागू हो गई लेकिन हमें याद रखना चाहिए 150 सांसदों के निलमन के साथ ये पास हुआ है इसमें कोई चर्चा नहीं होगी कोई चर्चा नहीं होगी ये एक कदम है पुलिस स्टेट की और एक औरवेलियन स्टेट की और इससे मैं आगाह करता हूँ क्योंकि हमेशा वहां नहीं होंगे जब यहां होंगे तो यही दंड प्रावधान मैं और सुनिये प्राव टविंटी सिक्स महा महिम से कहलवाया गया यह स्टेट स्वामी कुम थे कैसे इस दुरिया से गुजर गया क्यों आज भी हुमर खालिद मीरान हैदर खालिद सैफी जैसे ज़वान जो सरकार की अलोचना को देश की आलोचना बना दिया गया और मैं दो किताब अगर ये किताबें मेरे पास भी आती हैं मेरे पास आती हैं तो नड़ा जी के काड़ियाले में भी पहुंचना चाहिए इनकरसरेशन बाइल पास शाह और ये चलिंजिंग कास्ट बाइजाज असरफ ये दास्तान है ये दास्तान है democracy how it is being muzzled मैं जादा वक्त लेते हैं में नहीं कहोंगा अमर्जनसी पे बात हुई मैं एमर्जनसी पे बात हुई मैं वाई च्यार परसन एमर्जेंसी पे बात हुई सच मुछ बहुत बुरा अध्याय था लेकिन मुझको लगता है कि हिंदिना जी के एडवाईजर बहुत स्मार्ट नहीं थे आज की तरह के होते न तो कहते 352 की जरूरत भी नहीं है ऐसे ही बना देंगे यह हालाद यह फर्क है और अखरी में कहूंगा कि यह जो चुनावी बिमर्ष है इसकी वज़ा से जहर बहुत है समाज में लिंचिंग चल रही है लिंचिंग मैं कितने वीजूल्स बताऊं आज से तीन दसक पुर्व मुझे स्मरण है राहीम असूम रजा ने एक छोटी कविता लिखी थी मैं यही कहके खतम करूंगा उन्होंने कविता लिखी थी पुआधा गाउं के लेखत थे कई लोग उनको महाभारत के लेखत के रुप में जानते हैं उन्होंने एक और उनके लिए गंगोली और गंगा उनकी इनमा थी यह था एक भारतिय मुसल्मान का चित्रण उन्होंने लिखा था मेरा नाम मुसल्मानों जैसा है मुझको कतल करो और मेरे घर में हाग लगा दो मेरे उस कमरे को लूटो जिसमें बायाने जाग रही है मेरी और जिसमें मैं तुलसी की रामाइन से सरगोशी करके कालिदास के मेकदूत से कहता हूँ मेरा भी एक संदेश है अब आए दूसरा ये थारे तीन दसक पुर्व लिखी गई अभी और यहीं मैं खत्म करूंगा ये पूरे देश का चित्रन है ये हम सब के लिए आएना है वरना मारे जाओगे रगवीर साहय को याद करते हुए एक युवा कमी अधनान नाम के लिखा है मत भूलो कि तुम मुसल्मान हो बस तीस सकेन और लूँगा मत भूलो कि तुम मुसल्मान हो बस लोगों को छलावा देते रहो कि तुम मुसल्मान नहीं हो वरना मारे जाओगे राह चलते ख्याल रखो कि कहीं तुम्हारी कमीज से मुसल्मान होने की बू तो नहीं आ रही ख्याल रखो किसी से बहस करते हुए कुछ बोलते हुए कुछ करते हुए यहां तक की हसते और रोते हुए भी कि कहीं तुम मुसल्मान तो नहीं लग रहे हो वरना मारे जाओगे ये बात हमेशा याद रखो कि तुम एक मुसल्मान हो और तुम मरो के नहीं एक दिन मारे जाओगे बिवेक हींता तर्क हींता के समाज को धोस्त करिये आईए हिंदुस्तान बनाए हैं वो हिंदुस्तान जहां कोई फरक ना हो गले लग सकें ये नहीं कि चुनावी मंग से कुछ जमीन पे कुछ जाए हिंग मैम जाए हिंग ठीक्यार सुरेश एंटी